Friends, welcome back to my channel. आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ व्रत वाला पुलाव, यानी कि sama ke chawal का पुलाव, जिसे आप व्रत में खा सकते हैं। बहुत सिंपल और इजी रेसिपी है, बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने 200 ग्राम लिया है sama ke chawal. ये आपको इजीली मार्केट में मिल जाएंगे। अब यहाँ पर ना आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हो। सिंपली अब इसे हम वॉश कर लेंगे 3 से 4 बार। यहाँ पर ये हमने वॉश करके इसका पानी अलग कर दिया है और साथ में आपको चाहिए एक बड़ा आलू जिसे हमने कट कर लिया है और टमाटर लिया एक बड़ा जिसे हमने रफली कट कर लिया है। और अब एक पैन लेंगे, इसमें आपको लेना है ऑयल। यहाँ पर हमने लिया है Peanut ऑयल। तो यहाँ पर ये आपकी चॉइस है, आप घी में इसको बनाना चाहते हैं या फिर Peanut ऑयल में बनाना चाहते हैं। कई लोग रिफाइंड भी खाते हैं तो वो वो भी ले सकते हैं। अब ये आलू ना हम इसमें फ्राई कर लेंगे। आलू ना फ्राई करने से क्या होता है कि जल्दी हो जाता है, sama ke chawal बनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। अब यहाँ पर हम इसे बीच-बीच में चलाते हुए स्टार्टिंग में फ्लेम को रखना मीडियम टू हाई, और जैसे ही थोड़ा सा होने लगे ना फिर फ्लेम को आप मीडियम कर देना और इस तरीके से अच्छा कलर आने तक और इसको अच्छे से आप पका लेना। तो आलू हो गए हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं। और आलू भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर सेम ऑयल में हम डालेंगे थोड़े से पीनट्स। तो यहाँ पर मैंने आधा कप से भी कम लिए हैं, ये आपकी चॉइस है। और इसे भी हम simply medium to low flame पर इस तरीके से चलाते हुए भून लेंगे। इसमें ना आप पनीर का भी यूज़ कर सकते हैं। पनीर को आप छोटा-छोटा कट कर लेना और उसे भी आप फ्राई कर लेना, तो ये भी ऑप्शनल है। मूंगफली हो गई है, इसे निकाल लेते हैं। इसमें ना काफ़ी ऑयल है तो इसे कम कर देते हैं। आपको इसमें ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं है, बस आप इसमें 2 चम्मच ऑयल रखना। आधा चम्मच जीरा डाल देना। यदि आप जीरा नहीं खाते हैं स्किप कर सकते हैं। हरी मिर्च डाल देना जिसे हमने थोड़ा सा रफली कट कर लिया है। इसे मिक्स करके हल्का सा भून लेंगे। आप चाहे तो करी पत्ता भी डाल सकते हैं इसमें। और ये टमाटर डाल देते हैं। कई लोग व्रत में टमाटर नहीं खाते हैं तो टमाटर को आप स्किप कर सकते हैं। और यहाँ टमाटर को आपको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा वो पक जाना चाहिए। इतना रखना कि टमाटर दिखना भी चाहिए और पका हुआ भी होना चाहिए। तो टमाटर से थोड़ा थोड़ा सा ये ऑयल रिलीज़ होने लगा है। यहाँ पर हमारे टमाटर भुनकर तैयार हो गए हैं। अभी हम फ्लेम को लो कर देंगे और जो चावल है वो हम इसमें डाल देते हैं। ये चावल जल्दी बनता है और ये पानी भी ठीक सोख करता है, जैसे रेगुलर आप पुलाव वगैरह बनाते हो ना वैसे ही। अब इसमें ये जो मूंगफली है और ये आलू है ये भी डाल देते हैं। अब इन चीज़ों का हल्का सा मिक्स कर लेना। यदि आप व्रत में हल्दी खाते हैं, कई लोग खाते हैं, या फिर फूड कलर येलो वाला, तो ये भी आपकी चॉइस है, आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसमें डालेंगे हम नमक, स्वाद अनुसार हमने लिया है नमक। ये Saindha Namak है जो व्रत में खाते हैं, और एक तिहाई चम्मच काली मिर्च पाउडर। और यहाँ पर अब हम डाल देते हैं इसमें पानी। तो पानी ना एक साथ ज़्यादा मत डालना, आप पहले इसमें थोड़ा पानी डाल के इसको मिक्स करना।
कुल मिला के पानी कितना होना चाहिए कि कम से कम एक इंच तक वो ऊपर रहना चाहिए। अब इसमें पानी कम है तो हम इसमें और पानी ऐड करेंगे। ज़्यादा पानी की इसमें ज़रूरत नहीं होती है, बस ध्यान रखना जैसे पुलाव बनाने के लिए करते हो वैसे ही आपको इसे बनाना है। आप ना इसे कुकर में मत बनाना, उसमें काफ़ी मैश हो जाएगा। कढ़ाई में या पैन में बनाना। फ्लेम को रखना लो और इसे हम ढक देते हैं और फिर हम इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर ये चावल बनकर तैयार हो गए हैं। इसको बनने के लिए आठ से दस मिनट लगे थे लो फ्लेम पर। कम क्वांटिटी हो गई तो और कम समय लगेगा। ये बिल्कुल अच्छे से हो गए हैं, इसमें बिल्कुल भी दाना नहीं है। ये भी गर्म है, आप ना इसे अभी मत मिक्स करना, आप सिंपली अभी इसे दो तीन मिनट के लिए ढक देना। इससे क्या होगा, थोड़ा सा ये खिला खिला रहता है। और यहाँ पर बाद में हम डाल देंगे इसमें ये हरा धनिया। तो यहाँ पर तैयार हो गया है हमारा sama ke chawal का पुलाव। जैसे जैसे ये ठंडा होता जाता है ना, देखिए थोड़ा बहुत तो ये स्टिकी होता है क्योंकि चावल का दाना बहुत छोटा होता है, बट ये जैसे जैसे ठंडा हो जाएगा ना तो ये और भी अच्छे से खिला खिला हो जाता है। बाकी ये ठीक बना है, ऐसे ही बनता है। तो यहाँ पर ये तैयार है व्रत का पुलाव। तो फटाफट से इसको हम सर्व कर लेते हैं। आप ना इसे दही के साथ में खा सकते हो, वैसे ये आप ऐसे भी खा सकते हो, अच्छा लगता है। इस पुलाव को इस व्रत में ज़रूर ट्राई करिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलना। Thank you.